नमस्कार मित्रों, मैं हूं CA Tejas Andharia भावनगर गुजरात से, और आज हम जानेंगे sovereign gold bond के बारे में। तो पहले तो ये जानते हैं कि ये है क्या sovereign gold bond. मान लीजिए मेरे को सोने में इन्वेस्ट करने का है, तो मेरे पास एक ऑप्शन ये है कि मैं बाजार जाके सोना खरीद लूं थोड़ा सा। तो उसमें रिस्क ये रहता है कि वो सोना चोरी भी हो सकता है, उसको होल्ड करना है वो उसका एक सबसे बड़ा जोखिम है। लेकिन उससे अच्छा एक ऑप्शन गवर्नमेंट ने हमको दिया है कि गवर्नमेंट की ओर से रिजर्व बैंक इश्यू करती है sovereign gold bond. Sovereign gold bond जो होता है वो हमसे रुपया लेके हमको सर्टिफिकेट दिया जाता है। सर्टिफिकेट सोने में ग्राम लिखे होते हैं कि इतना ग्राम सोना है ये सर्टिफिकेट में, तो वो ग्राम में डिनोमिनेट किए होते हैं उसके यूनिट्स। तो मिनिमम उसमें एक ग्राम खरीदना पड़ता है और मैक्सिमम पूरे साल में मिला के हम चार किलोग्राम खरीद सकते हैं। कुछ ट्रस्ट वगैरह के लिए वो लिमिट ट्वेंटी किलोग्राम है पर ईयर की, लेकिन इंडिविजुअल के लिए वो है चार kilogram maximum for financial year. तो उसमें हमने निवेश किया मान लीजिए आज की तारीख में, तो जो गवर्नमेंट ने उसका रेट तय किया होगा, गवर्नमेंट रेट तय मार्केट रेट के हिसाब से करती है कि गवर्नमेंट अगर आज इश्यू कर रही है इसको, तो आज से पहले के जो तीन दिन है उस तीन दिन में मार्केट में जो रेट रहा है उस रेट की सिंपल एवरेज निकाली जाती है और उसके हिसाब से गवर्नमेंट डिक्लेयर करती है कि इस रेट से हमने ये इश्यू निकाला है। वो इश्यू हम भरते हैं और उसमें से हम अगर खरीदते हैं तो वो रेट लगेगा हमको। बाद में आठ साल के बाद जब ये मैच्योर होगा उस टाइम जो गोल्ड का रेट होगा मार्केट में फिर से इसी तरह से गिना जाएगा, उस टाइम भी तीन दिन की एवरेज निकाली जाएगी, लेकिन वो उस टाइम के तीन दिन हो गए आठ साल बाद के, तो उस रेट से ये हमको पैसा वापस मिलेगा। तो इस तरह से इन्वेस्ट इसमें होता है और आठ साल रखने की भी जरूरत नहीं है। पांच साल के बाद इसमें ऑप्शन रहता है कि अगर आप चाहे तो इसमें से पैसा बाहर निकाल सकते हैं पांच साल के बाद, और रखना चाहे तो आठ साल आठ साल तक रख सकते हैं। आठ साल के बाद तो ये कंपलसरी रिडीम होगा ही होगा। तो इस तरह से ये बॉन्ड काम करते हैं। और मीनवाइल हमको जो आठ साल का पीरियड हमारा जो सोने में पैसा इन्वेस्ट हुआ उसके ऊपर सबसे बड़ी बात यह है कि ये हमको इसके ऊपर इंटरेस्ट पे करते हैं टू एंड हाफ परसेंट, यानी कि ढाई परसेंट सालाना के हिसाब से हमको साल में दो बार छह छह महीने के अंतराल में इंटरेस्ट हमारे अकाउंट में पे किया जाता है। तो ये इसकी सबसे बड़ी बात है। अगर हमने गोल्ड परचेस करके घर में रखा तो एक तो वहां पे चोरी का जोखिम खड़ा होता है और दूसरी बात इस पे हमके कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता है। हमारा जो सोने का भाव जो है वो घटेगा बढ़ेगा वो तो हमको बेनिफिट या लॉस हो सकता है, लेकिन उसके ऊपर हमको कोई इंटरेस्ट नहीं देता है। तो इस पे हमको गवर्नमेंट इंटरेस्ट भी देती है और ये गवर्नमेंट की चीज है तो फुल्ली सिक्योर है। सिर्फ एक ही रिस्क है कि इन फ्यूचर गोल्ड का रेट ही अगर कम हो गया तो ही इसमें रेट कम आएगा, अदरवाइज गोल्ड का रेट मार्केट में ज्यादा हुआ तो बाकी तो कोई डिफॉल्ट रिस्क वगैरह है नहीं, क्योंकि गवर्नमेंट है इसके अंदर।
दूसरी चीज, जॉइंट होल्डिंग परमिसिबल है? हाँ, जॉइंट होल्डिंग भी कर सकते हैं आप, एक से ज्यादा व्यक्ति के नाम पे खरीद सकते हैं। दूसरी चीज, माइनर के नाम पे भी आप खरीद सकते हैं, उसके लिए गार्डियन को अप्लाई करना होगा। और कहां से ये मिलेंगी ये चीज, तो इसके लिए आप बैंक की ब्रांचेस में कांटेक्ट कर सकते हैं, पोस्ट ऑफिस में कांटेक्ट कर सकते हैं, या तो stock holding corporation of India में कांटेक्ट कर सकते हैं। इन सभी जगहों से आपको ये ऑथोराइज्ड डीलर है तो उन जग, इन जगहों से आपको ये बॉन्ड मिल जाएंगे। और एक चीज, ये बॉन्ड आपको सर्टिफिकेट के रूप में भी मिल सकते हैं, या तो अगर आप चाहे कि आपके पास डीमैट अकाउंट है और आप इस बॉन्ड को डीमैट करवाना चाहते हैं तो ये डीमैट भी हो सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी टैक्सेबिलिटी की। तो जो इसका इंटरेस्ट हमको मिलने वाला है ढाई परसेंट सालाना के हिसाब से, तो वो इंटरेस्ट फुल्ली टैक्सेबल है। वो इंटरेस्ट इनकम हमारी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होगी। और दूसरी चीज, जो हमको कैपिटल गेन भी हो सकता है, मान लीजिए अभी मैंने रोका है इसमें, तो अभी मार्केट रेट चल रहा है मान लीजिए पर ग्राम फोर थाउजेंड एट हंड्रेड का, और जब आठ साल के बाद ये मैच्योर होगा या तो पांच साल के बाद जब मैं उसको रिडीम करवाऊंगा तब मान लीजिए उसका पर ग्राम का रेट हो सकता है सात हजार रुपये। तो बीच में जो मुझको मुनाफा हुआ, जो कैपिटल गेन हुआ, उसके लिए इनकम टैक्स एक्ट के हिसाब से ऐसी प्रोविजन की गई है कि अगर वो व्यक्ति रेसिडेंट इंडिविजुअल हुआ तो रेसिडेंट इंडिविजुअल के लिए वो ट्रांसफर ही नहीं गिना जाएगा, मतलब पूरा कैपिटल गेन एग्जेम्प्ट हो जाएगा। और अगर वो इंडिविजुअल नहीं है लेकिन एच यू एफ ट्रस्ट वगैरह सब है, तो उस केसेस में क्या होगा कि इस, इसके अंदर इंडेक्सेशन तो मिलने ही वाला है, क्योंकि इंडेक्स लॉन्ग टर्म हो जाएगा, तो इंडेक्सेशन के हिसाब से इसकी कॉस्ट उस टाइम बढ़ जाएगी और गेन कम आएगा, तो उसके ऊपर लॉन्ग टर्म गेन बीस परसेंट जो लगता है वो लगेगा, लेकिन इंडेक्स के बाद की जो वैल्यू आती है उसके ऊपर लगेगा। तो ये हुई इसके टैक्सेशन की एस्पेक्ट। और उसके साथ एक और भी बात कर लेते हैं कि टी डी एस कटेगा या नहीं कटेगा इसमें। तो इस बॉन्ड पे टी डी एस नहीं कटेगा। हर व्यक्ति को खुद के हिसाब से ही अगर टैक्सेबल है तो रिटर्न में इसको बता देना है, वो खुद की ही जिम्मेदारी इसमें रहेगी। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आरबीआई की साइट पे इस पे जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस रखे गए हैं इस विषय के बारे में, उसकी एक लिंक रख देता हूं, तो आप अगर थोड़ा डिटेल में जानना चाहे तो वहां से भी आप जान सकते हैं। और आरबीआई की साइट में वो अपडेट भी होती रहेगी, तो आपको वहां से लेटेस्ट इंफॉर्मेशन मिल सकती है। और भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो मुझे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हैं, मैं पूरा प्रयत्न करूंगा उसका सही जवाब देने का। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसको लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा, और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।